हेलो बच्चों, मैं Aditya Dayal, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dayal classes में। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे ये बोलना चाह रहा हूं कि आप अपने साथ अपनी नोटबुक और पेन साथ लेके बैठे, जिससे होगा ये जब मैं समझाना चालू करूं तो आपको सारी चीजें समझ में आए। और बच्चों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को दबाना ना भूले। सो बच्चों, आज हम लोग एक्सरसाइज 1.4 बनाना सीखेंगे, ठीक है बच्चों। सो एक्सरसाइज 1.4 सॉल्व करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जान लो बच्चों, जैसे कुछ बेसिक्स जान लो, जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे कि कुछ चीज होती है terminating, बेसिक है जो हो जाएगा खत्म दो मिनट में, terminating, और फिर आता है non terminating repeating, non terminating repeating. जो चीज बता रहा हूं बच्चों उसे एकदम अच्छे से और अच्छे से एकदम फिक्स कर लो माइंड में। क्वेश्चन में एक्सरसाइज 1.4 में आपसे ये पूछेगा, हमारा जो है क्वेश्चन नंबर 1, उसमें बोलेगा कि आपको ये बताने के लिए कि ये मेरा नंबर है कि नहीं terminating. Terminating चेक करने का बस एक ही तरीका है, ध्यान से सुनना। ये है मेरा, मान लो ए बाई बी कोई नंबर है, मान लो ए बाई बी कोई नंबर, ए कोई नंबर, बी कोई नंबर, नीचे वाला डिनोमिनेटर, ध्यान से सुनना, नीचे वाला जो रहता है हमारा डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर अगर सबसे पहला काम डिनोमिनेटर का आप प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए। आपको आता है प्राइम फैक्टराइजेशन करना, आपने एक्सरसाइज 1.2 में सीखा है, अगर नहीं आता है तो वहां से आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां से देख लेना। सबसे पहले डिनोमिनेटर का करना है प्राइम फैक्टराइजेशन। प्राइम फैक्टराइजेशन में आपको नीचे सिर्फ 2 की पावर n, 5 की पावर n या फिर 2 की पावर n एंड 5 की पावर n, मतलब नीचे बस यही तीन रहना चाहिए। मतलब 2 का कोई भी पावर, सिर्फ 2 का पावर रहना चाहिए तो वो terminating होगा। दूसरा, सिर्फ 5 का पावर रहना चाहिए तब वो terminating होगा, बाकी और कोई दूसरा नंबर नहीं। फिर से सिर्फ 2 का पावर वाला नंबर होना चाहिए, 2 का पावर, बाकी उसके साथ कोई नंबर नहीं होना चाहिए। दूसरा, 5 का पावर होना चाहिए सिर्फ, बाकी और दूसरा कोई नंबर नहीं होना चाहिए। तीसरा, टू की पावर और फाइव की पावर दोनों रहेगी तो भी वो terminating बोला जाएगा। सो ये तीन कंडीशन है terminating बताने का किसी भी रैशनल नंबर को। अगर ये तीनों में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता है सो हम लोग ये समझ जाएंगे कि वो आपका नॉन terminating रिपीटिंग है। ठीक है बच्चों, बस इतना सा ही छोटा सा कॉन्सेप्ट था। ठीक है बच्चों, अब आते हैं हम लोग हमारे फर्स्ट ऑफ ऑल पहले क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन हमारा ये बोलता है कि आपको ये बताना है कि ये फॉलोइंग क्वेश्चंस में कौन सा रैशनल नंबर terminating है और कौन सा rational number non terminating repeating है। ठीक है बच्चों, सो आता है आपका सबसे पहला क्वेश्चन। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, सॉरी, जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है वो है thirteen by three one two five. सबसे पहले मैंने क्या बताया, थ्री वन टू फाइव डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए। Three one two five, five six two five, five one two five, five two five, five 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 one. So अब क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं बच्चों, ध्यान से देखना, एक दो तीन चार पांच, फाइव की पावर फाइव मतलब पांच कितने बार आया होगा, पांच बार, इसीलिए थर्टीन बाई फाइव की पावर फाइव। सर मेरे को ये भी नहीं समझ में आ रहा है, सो चलो हटाओ यार, ऐसे लिख लो थर्टीन बाई एक दो तीन चार पांच, ये चीज हो गया। क्या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, थर्टीन बाई फाइव की पावर फाइव, फाइव की पावर फाइव मतलब पांच बार मल्टीप्लाई करना। यहां तक समझ में आ गया। सो, मैंने क्या बताया था, किसी भी रैशनल नंबर को terminating होने के लिए नीचे सिर्फ फाइव का पावर होना चाहिए, सिर्फ टू का पावर और सिर्फ टू और फाइव दोनों का पावर। यहां पे आप देख सकते हैं सिर्फ फाइव का पावर है, इसका मतलब मेरा क्वेश्चन नंबर वन क्या है, कैसा है, terminating है। सो इट्स terminating. ठीक है बच्चों, अब आते हैं और एक क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं हम लोग। ठीक है बच्चों, जो है हमारा सेवनटीन बाई एट। ठीक है, सो सबसे पहले मैंने क्या बोला, आपको डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। कैसे करना है, with the help of HCF method, two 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 four two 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 one. ठीक है बच्चों, समझ में आया। सो इसे हम लोग कैसे लिखते हैं, seventeen by two into two into two, मतलब सेवनटीन बाई टू का पावर थ्री, मतलब दो कितने बार आए, तीन बार। और आप यहां पे देख सकते हैं कि ये terminating के कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, सिर्फ यहां पे टू का ही पावर है बच्चों। सो इसका मतलब ये भी रैशनल नंबर मेरा terminating है। समझ में आया बच्चों?
अब आते हैं हम लोग और एक क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थ्री पे, जो क्या है sixty four by four five five. मैंने क्या बोला, जब भी क्वेश्चन आए पूछे terminating नॉन terminating, सबसे पहले डिनोमिनेटर का करो प्राइम फैक्टराइजेशन। फाइव नाइन वन, फिर ये जाएगा थर्टीन सेवन बार में थर्टीन थर्टीन वन। ठीक है बच्चों, सो क्या इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं, सिक्सटी फोर बाई डिनोमिनेटर को five into seven into thirteen. अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, फोर फिफ्टी फाइव का जब मैंने प्राइम फैक्टर किया तो कुछ ऐसा आया। क्या ये मेरे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है जो मैंने पीछे बताया था? नहीं, उसको ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? मैंने क्या बोला था, सिर्फ फाइव का पावर होना चाहिए, उसके साथ कुछ भी और कोई दूसरा नंबर नहीं होना चाहिए। पर इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं यहां पे सेवन आ जा रहा है और थर्टीन आ जा रहा है। इसका मतलब ये मेरा नॉन terminating रिपीटिंग है। समझ में आया बच्चों? बहुत इजी है, सब समझ में आएगा। अब आते हैं हम लोग और एक क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्या है वो? One two nine divided by two की पावर टू, फाइव की पावर सेवन और फाइव की पावर, सॉरी फिर से लिखते हैं क्वेश्चन क्या है, one twenty nine divided by two की पावर टू, फाइव की पावर सेवन और सेवन की पावर फाइव। इस वाले क्वेश्चन में देखो बच्चों, हम लोग को यहां पे प्राइम फैक्टराइजेशन निकालने का जरूरत नहीं पड़ा। क्यों? क्योंकि यहां पे NCERT बुक बहुत तेज बन रहा है और इसने पहले ही हमें प्राइम फैक्टराइजेशन करके दे दिया है। सो हमारा एक स्टेप तो आसान हो गया। सो इस बार हम लोग क्या करेंगे, वन टू नाइन बाई टू की पावर टू, फाइव की पावर सेवन, सेवन की पावर फाइव है। ठीक है बच्चों, सो मैंने क्या बोला था, क्या ये हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? नहीं। टू का पावर है, फाइव का पावर है, सिर्फ वही रहना चाहिए था, कोई और नंबर का पावर नहीं रहना चाहिए था। पर यहां पे सेवन का पावर फाइव है, सो इसका मतलब ये मेरा नॉन terminating है। एंटी मतलब नॉन terminating. ठीक है बच्चों, समझ में आया आपको? सो इसी के साथ और एक हमारा क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लो आप। क्या है वो? ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाई टू की पावर थ्री, फाइव की पावर टू। इस वाले क्वेश्चन में डिनोमिनेटर को करना था प्राइम फैक्टर राइजन, प्राइम फैक्टराइजेशन से मेथड से पहले निकालना था प्राइम फैक्टर, और यहां पे पहले ही दे चुका है। सो एक स्टेप तो मेरा आसान हो गया। दूसरा स्टेप क्या था, डिनोमिनेटर में सिर्फ टू की पावर रहनी चाहिए, सिर्फ फाइव की पावर, या सिर्फ टू और फाइव, दूसरा और कोई नंबर नहीं। पर यहां पे आप देख सकते हैं ये मेरे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, सिर्फ टू की पावर और फाइव की पावर है। इसका मतलब ये मेरा कैसा है, terminating है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? सो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर वन हुआ कंप्लीट बच्चों। Thank you for watching my video guys, bye bye, see you all.